कैसे हैं आप लोग? वॉइस और वीडियो सबको क्लियर है? एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में कंफर्म करो। शुरू करते हैं आज का बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन। I think आप सभी लोग एक्साइटेड हो गए आज के सेशन के लिए। आपसे ज़्यादा मैं एक्साइटेड हूँ क्योंकि आ, दो दिन मुझे लगे पूरा का पूरा प्लान करने में, सारी की सारी टीम सेटअप करने में। I think इस चैनल के शॉर्ट्स के थ्रू आपने टीम को भी एक झलक देख लिया होगा कि भाई टीम में कौन कौन शामिल है, किस तरीके से काम चल रहा है। तो मैं तो पूरी तरीके से रेडी हो चुका हूँ, I think आप लोग भी रेडी हो गए, ठीक है? चलो फटाफट सभी लोग आ जाओ यार, अपनी अपनी अटेंडेंस लगाते जाओ। और जैसे ही सब लोग आ जाते हैं तो मैं सेशन को स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने से पहले मैं एक दो चीज़ें आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, ठीक है? बहुत सारे बच्चों के डिफरेंट डिफरेंट कमांड आ रहे हैं, आदेश आ रहे हैं, बट मैंने पहले ही आप लोगों को बताया था यार कि एट ए टाइम एक ही सब्जेक्ट स्टार्ट कर पाऊंगा, क्योंकि मेरे ख्याल से आप लोग ये चीज़ पे अग्री करते हो कि मैं भी एक ह्यूमन हूँ, चार पांच सब्जेक्ट एक साथ नहीं पढ़ा सकते। तो मैंने बहुत सारी जगह पे सर्विस करवाए, ठीक है? जैसे कि इस चैनल पे भी करवाया, कमेंट बॉक्स में भी, एक मैकेनिकल का चैनल था वहाँ पे भी सर्वे हुआ, मैंने अपने इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, हर जगह पे करवाया। तो जिस सब्जेक्ट की सबसे ज़्यादा डिमांड आ रही थी, ठीक है, वही सब्जेक्ट हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, वही सब्जेक्ट हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, काफी सारे लोग आ गए। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को एक बिग thank you बोलना चाहता हूं कि आप लोगों ने जिस लेवल पे सपोर्ट किया, साथ के साथ जो मेच्योरिटी आप लोगों ने दिखाई, मैंने आप लोगों से बोला था कि यार कमेंट सेक्शन में एक मेच्योरिटी वाला रिस्पॉन्स दीजिएगा, वो देख के यार मुझे बहुत अच्छा लगा, दिल से मुझे बहुत खुशी हुई। और कहीं ना कहीं मेरा जो कॉन्फिडेंस है, कहीं ना कहीं मेरा जो एक टीचिंग करने का एक जो पैशन है ना, वो और दुगना हो गया है, ठीक है। तो अब मैं दुगने पैशन से टीचिंग करूंगा, दुगने पैशन से आप लोगों को पढ़ाऊंगा, हमेशा कितना जैसे हमेशा करते थे। बहुत सारे लोग मेरे हेल्थ का अपडेट पूछ रहे थे, तो मैं आप लोगों को बता दूं मैं 95% ऑलमोस्ट रिकवर्ड हो चुका हूं, ठीक है। 5% भी हो ही जाऊंगा आप लोगों के साथ बातचीत करते करते, क्योंकि कहीं ना कहीं जब तक टीचिंग ना करो ना तो अंदर से यार वो बात आती नहीं है, समझ रहे हो। रात में सोने से पहले थोड़ी घबराहट होती है जिस दिन टीचिंग ना करो, जिस दिन टीचिंग करो कितने भी थके हो, रात में नींद बहुत अच्छी आती है, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले एक बार चैट बॉक्स में आप लोग अपना हालचाल बता दो कि कैसे हो, पढ़ाई लिखाई कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, या सिर्फ और सिर्फ इधर उधर सोशल मीडिया पे हर एक जगह पे जाके अपना रिस्पॉन्स दर्ज करा रहे हो। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि सभी लोग कोई भी चीज़ करो लाइफ में, है ना, बट अपना काम कंप्लीट करने के बाद उसके बाद क्या करते हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। चलिए, बहुत ही बढ़िया, शानदार, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बोला आप लोगों ने, ठीक है, all good, everything is going fine, ठीक है, परफेक्ट परफेक्ट। चलो, तो <laughs> कोई बात नहीं यार, जॉब के साथ साथ भी एग्जाम निकाला जा सकता है, मैंने भी निकाला, थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगता है, that is fine, ठीक है, बहुत बढ़िया यार, शानदार। तो अब आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो जानना चाहते हैं कि सर अगला सब्जेक्ट कौन सा स्टार्ट होने वाला है? पहले तो वो बताओ, फिर मैं आपको एक छोटा सा हिंट देता हूं, ठीक है, एक छोटा सा हिंट देता हूं कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट होने वाला है, उसके बाद रिवील कर देंगे, तुरंत रिवील कर देंगे, ओके।
ठीक है, पक्का, बहुत ही बढ़िया, शानदार। चलिए, तो जो सब्जेक्ट मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं ना, वो स्टार्ट होता है ई लेटर से, ठीक है, वो स्टार्ट होता है लेटर ई से। तो एक बार आप लोग गेस करने की कोशिश करो कि वो कौन सा सब्जेक्ट होगा। जो भी सब्जेक्ट मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं वो लेटर ई से स्टार्ट होता है, ठीक है, ई फॉर एलिफेंट। तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं अरे सर ये क्या हो गया, ये कौन सा सब्जेक्ट आपने बता दिया। अच्छा, ये सब्जेक्ट किसी भी branch में हो सकता है, ठीक है, किसी भी branch में हो सकता है ये सब्जेक्ट। ज़रूरी नहीं कि ये इलेक्ट्रिकल में हो, ईसी में हो, मैकेनिकल में भी हो सकता है, ये आपका सिविल में भी हो सकता है, ये आपका किसी भी branch में हो सकता है, ठीक है। तो चलो दूसरा हिंट मैंने आपको दे दिया, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग आंसर्स आ रहे हैं चैट बॉक्स में, जल्दी जल्दी सभी लोग पार्टिसिपेट कर लो, जितनी जल्दी आंसर दे दोगे उतनी जल्दी मैं रिवील कर दूंगा आपके लिए। प्रॉपर ना यहाँ पे मैंने पर्दा लगाया हुआ है, हालांकि मुझे पीपीटी यूज़ करना उतने अच्छे से नहीं आता, बट मेरे एक दोस्त ने मुझे बताया कि अच्छा ये भी होता है कि आप पीपीटी में भी ना पर्दा लगा सकते हो। अभी पर्दा यहाँ पे खुलेगा और आपको दिख जाएगा कि कौन सा अगला सब्जेक्ट मैं पढ़ाने वाला हूँ। ओके, कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर आप कहीं सिविल वाला एनवायरनमेंट तो नहीं पढ़ाने वाले हो। अरे नहीं भाई, सिविल वाला एनवायरनमेंट नहीं पढ़ाएंगे, उसके लिए बहुत सारे लेजेंडरी टीचर्स हैं। ओके चलिए, चलो कर दे रिवील। बहुत अच्छा पार्टिसिपेशन यार, मजा आ गया। ऐसा ही पार्टिसिपेशन क्लास में भी रख दोगे ना तो और ज्यादा मजा आ जाएगा, सही बता रहा हूँ। ऐसा पार्टिसिपेशन क्लास में भी रहेगा ना, मुझे भी मजा आएगा, आप लोगों को मजा आएगा। सारी चीजें वन बाय वन करते हैं। ओके, कुछ लोग बोल रहे हैं सर इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स हालांकि मुझे आती है, है ना, बट पढ़ाने वाली नहीं आती है। परफेक्ट, तो कर दे रिवील। चलो एक बार हैशटैग रिवील लिख दो चैट बॉक्स में, कर देते हैं भाई साहब आपके लिए रिवील, और उसके बाद फिर उसके आगे की जर्नी हम लोग कंटिन्यू करते हैं। हैशटैग रिवील कर लेते हैं भाई साहब एक बार, और उसके बाद देख लेते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट मैंने डिसाइड किया है, मेरी टीम ने डिसाइड किया है, और ऑब्वियसली ये आप लोगों के रिस्पॉन्स पे बेस्ड है भाई साहब, ठीक है, ये आप लोगों के रिस्पॉन्स पे बेस्ड है जो आप लोगों ने सबसे ज़्यादा डिमांड करी थी, है ना, जिसका परसेंटेज सबसे ज़्यादा था हर एक जगह पे। पक्का? चलो तो पर्दा उठा देते हैं <laughs> पर्दा उठा देते हैं, ये लीजिए, अरे ये लीजिए, शानदार तरीके से ये पर्दा आपका खुल चुका है और सब्जेक्ट आप लोगों को दिख गया होगा। मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा इसी सब्जेक्ट की आप लोगों ने डिमांड करी थी, हर जगह से मेरे पास रिप्लाई आए थे, ठीक है। मेरा सारा का सारा सोशल मीडिया भरा पड़ा है कि sir engineering mathematics, engineering mathematics sir please करवा दीजिए सर, पूरा करवा दीजिए सर, दूसरी जगह पे नहीं समझ में आ रहा है सर, या कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है। तो अब बताओ कितने लोग ऐसे हैं जिनको अब थोड़ी शांति मिल गई, थोड़ा सुकून मिल गया, दिल खुश हो गया कि सर हम तो यही चाह रहे थे, जो सब्जेक्ट आपने अनाउंस किया है हम दिल से चाहते थे कि सर यही सब्जेक्ट स्टार्ट किया जाए। जल्दी से बताना यार, दिल पे हाथ रख के सभी लोग आंसर देंगे कि सर हम एक्चुअल में यही चाहते थे, ठीक है, श्योर।
बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं, जो बाकी सब्जेक्ट्स आप लोग डिमांड कर रहे हो ना, ऑब्वियसली वन बाय वन ही ला सकते हैं, है ना। ऐसा तो नहीं कर सकते पांच सब्जेक्ट में एक साथ पढ़ा दूँ, वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि एक पर्टिकुलर लेक्चर लाने में ना बहुत सारा टाइम लगता है, ठीक है, क्योंकि लेक्चर सिस्टमेटिक होते हैं, पीपीटीज होती हैं, उसमें क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे करनी पड़ती है। ओके, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, शानदार। नेगी सर भी कमेंट में है, तो नेगी सर को भी एक बिग सैल्यूट मेरी तरफ से। नेगी सर वाला ही नेगी सैल्यूट मैं सर को वापस करता हूँ। चलो, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं सर दिमाग हल्का हो गया। भाई दिमाग हल्का नहीं करना यार, दिल हल्का करो, ठीक है। दिमाग हल्का कर दोगे तो GATE का एग्जाम कैसे क्लियर करोगे यार, क्या बात कर रहे हो, ठीक है। दिमाग तो और भारी करना है, स्ट्रांग करना है। आप लोग बोल रहे हो दिमाग हल्का हो गया, दिमाग तो स्ट्रांग रखना है, दिल हल्का हो गया ऐसे बोल लो, हाँ सर थोड़ा सा शांति मिल गई, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। अब बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर इसमें क्या-क्या मिलेगा, कौन से टाइम पे होगा और क्या शेड्यूलिंग इसकी होगी, कब से ये स्टार्ट होने वाला है, है ना। आ, उसके लिए भी <laughs> उसके लिए भी आ, मैं आगे वन बाय वन चीज़ें डिस्कस करना स्टार्ट करता हूँ। अच्छा, आप लोगों के लिए एक सरप्राइज भी है, ठीक है, एक सरप्राइज भी है, और वो सरप्राइज आपको तभी मिलेगा जब आप मेरे क्वेश्चन का आंसर दोगे, ठीक है। तो सरप्राइज से पहले क्वेश्चन का मैं आपको आंसर भी पूछूंगा, अगर आप उसका आंसर दे दोगे तो मैं सरप्राइज भी आप लोगों के लिए रिवील कर देता हूँ। डन है भाई, ओके। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर डीपीपी, भाई मुझे डीपीपी का फुल फॉर्म नहीं आता है, डीपीपी तो हम नहीं देंगे, बट एक नई चीज देंगे, वो क्या देंगे वो थोड़ी देर में हम लोग डिस्कस करते हैं। ओके परफेक्ट, चलो चलो। अच्छा, एक बार एक बार सभी लोग ये बता दो कि कितने लोग सच में चाहते थे कि मैथमेटिक्स स्टार्ट हो। बस एक बार चैट बॉक्स में यस यस लिख के कर देना कि यस सर हम यही चाहते थे, ताकि एक बार मैं देख लूं कि मेरे पास जो परसेंटेज आए थे, जो कैलकुलेशन आई थी वो वही थी या कुछ और है। यहाँ पे कुछ लोग बोल रहे हैं सर लैब वाली स्टोरी भी बता दीजिएगा, बिल्कुल बताएंगे यार। यहाँ पे जो सेशंस अपने चलेंगे ना, वहाँ पे आपको बहुत सारी स्टोरीज जैसे मैं हर सेशन में सुनाता हूँ आपको भी सुनाऊंगा, क्योंकि देखो मुझे ही पता है कि लगातार दो घंटे तक टेक्निकल कंटेंट पढ़ना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता, तो बीच बीच में थोड़ा सा रिलैक्सेशन चाहिए होता है जो आपको मोटिवेट भी करे और आपको सब्जेक्ट में बना के भी रखे। तो वो मेरी जिम्मेदारी है, वो आप मेरे ऊपर छोड़ दो, ठीक है, वो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यस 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 यस, बहुत ही बढ़िया। चलो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो पर्दा उठा गया, पर्दा उठ गया और सबको पता चल गया। अच्छा, अब देखो जो ये पूरा का पूरा मैथमेटिक्स वाला चैप्टर है ना, इसको मैं मॉड्यूल्स में डिवाइड करने वाला हूं, ठीक है। मॉड्यूल्स में सर आप इसको क्यों डिवाइड कर रहे हो, आपने ऐसा क्यों लिखा हुआ है module one, module module two, module four, module five? आप तो सर पूरा पढ़ाने वाले हो ना, पूरा ही पढ़ाएंगे भाई। सबसे पहली चीज कि ये कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स होने जा रहा है। कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स का मतलब होता है कि यहाँ पर क्वेश्चंस ज्यादा करवाए जाएंगे, जो थ्योरी है वो तो डिस्कस करी जाएगी, बट हर टाइप के क्वेश्चंस आपको करवाए जाएंगे। लास्ट ईयर जिन लोगों ने भी मैथमेटिक्स पढ़ा होगा, इलेक्ट्रिकल branch को अगर छोड़ दें, क्योंकि उसमें ऐसे क्वेश्चन आए थे जो मुझे लग रहा है कि बनाने, जिसने पेपर बनाया था मैथमेटिक्स का, आ, मुझे लग रहा है कि उसका तुरंत तुरंत ही ब्रेकअप हुआ था, जो भी बना रहा था उसका ब्रेकअप हुआ और उसने आके तुरंत पेपर बना दिया। तो भाई उसमें तो बहुत उल्टे सीधे क्वेश्चंस पूछे गए थे, जो कि ऑब्वियसली एग्जाम एनवायरनमेंट में उसने इंपैक्ट भी दिखाया। आपने देखा ओवरऑल कट ऑफ कितना नीचे चला गया, टॉपर का नंबर कितना नीचे चला गया, क्योंकि मैथमेटिक्स का जो क्वेश्चन था वो बहुत आउट ऑफ रेंज बना दिया, बहुत सारे उल्टे सीधे क्वेश्चन उसमें डाल दिए, ठीक है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि भाई आ, लोगों का दिल टूट जाता है, उस चक्कर में बहुत सारे लोगों का दिल तोड़ने की कोशिश करते हैं, तो आप क्या कर सकते हो उसमें। खैर उसके अलावा बाकी जितनी ब्रांचेस थी उसमें अगर आप देखोगे ना तो एग्जैक्टली नोट से उठ के क्वेश्चंस आए हुए हैं, है ना। जैसे कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चंस अगर आप देखो प्रोबेबिलिटी के एज it is he note से, सिविल के क्वेश्चंस आप देख लो, मैकेनिकल के देख लो, आप एक्सी के देख लो, आप इलेक्ट्रिकल के देख लो, आप ईसी के, इलेक्ट्रिकल का नहीं सॉरी ईसी का देख लो, मेरे ख्याल से जिन लोगों ने भी पढ़ा होगा वो इस बात पे एग्री करेंगे, ठीक है। तो अब सबसे पहली चीज तो एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स होने जा रहा है। कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स में सिस्टमैटिकली लेक्चर बाय लेक्चर हम लोग सारी चीजें कंप्लीट करेंगे। मैं हमेशा आके लेक्चर्स को प्रॉपरली डिलीवर करने की कोशिश करूंगा सो that आपका पूरा का पूरा मैथमेटिक्स यहाँ पर कवर हो जाए। बहुत सारे बच्चे हैं ऐसे जो बोल रहे थे कि सर यहाँ पे अगर हम मैथमेटिक्स करते हैं तो क्या मैथमेटिक्स का पूरी की पूरी तेरह नंबर की तैयारी हमारी कंप्लीट हो जाएगी? ये पक्की बात है। देखिए तेरह नंबर की तैयारी पक्की हो जाएगी बशर्ते आप ये पूरा का पूरा लेक्चर फॉलो करेंगे। बहुत सारे बच्चों का ये कहना था कि सर हमने लेक्चर्स अटेंड किए थे, हमने पीवाईक्यू नहीं लगाए थे, तब भी हमने दस ग्यारह बारह नंबर स्कोर कर लिए थे। तो कर सकते हो आप आसानी से, बशर्ते आप इसको फॉलो करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो अब सबसे पहला चैप्टर जो हमारा स्टार्ट होने जा रहा है वो है मॉड्यूल वन लीनियर एल्जेब्रा, ठीक है। मॉड्यूल वन जब लीनियर एल्जेब्रा खत्म हो जाएगा तो मॉड्यूल वन के बाद सबसे पहले तो मॉड्यूल वन का टेस्ट होगा प्रॉपर, ठीक है, प्रॉपर टेस्ट होगा। उस टेस्ट में जो भी बच्चे अच्छा परफॉर्म करेंगे, मैं ट्राई करूंगा कि उन बच्चों का पहले तो आप लोगों के सामने लर्निंग यहाँ पे लाने की कोशिश करो, मैं पर्सनली उनसे बात करूंगा क्या लर्निंग रही, सो that आप लोग भी सीख सको कि उन्होंने अच्छा परफॉर्म क्यों किया, ठीक है। मॉड्यूल बाय मॉड्यूल लेके चलते हैं। मॉड्यूल वन जो अपना कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मॉड्यूल वन का एक प्रॉपर टेस्ट लेंगे। मॉड्यूल वन जब पूरा डन हो जाएगा इन ऑल सेंसेस, फिर हम मॉड्यूल टू पर स्विच करने की कोशिश करेंगे। तो मैथमेटिक्स में हमारे दिमाग में पूरा का पूरा मैथमेटिक्स कभी नहीं आना चाहिए, हमारे दिमाग में हमेशा पांच मॉड्यूल्स आने चाहिए, है ना। सपोज पहला मॉड्यूल हमने कर लिया तो हमें क्लियर है कि यार लीनियर अलजेब्रा का जो मॉड्यूल वन है it is done and dusted, perfect. Module two में कैलकुलस हम करेंगे। मैंने आपको पहले बताया था कैलकुलस के असल में तीन हिस्से होते हैं, है ना। एक हो गया कैलकुलस ऑफ रियल वेरिएबल्स, जो कि आप ग्यारहवीं बारहवीं में भी पढ़ते हो, है ना। ग्यारहवीं बारहवीं का नाम लेते ही आपको बहुत सारी चीजें पुरानी भी याद आ जाती है, तो वो अभी थोड़ा सा अपने माइंड को कंट्रोल करो, ठीक है। आपको अपना सब एक्स वाई जेड बाबू सोना सब आपको याद आने लगते हैं, वो कंट्रोल करिए। ग्यारहवीं बारहवीं का सिर्फ मैं मैथ्स याद करने की आपको सलाह दे रहा हूँ, वो भी कैलकुलस। तो मैथमेटिक्स का जो कैलकुलस वाला पोर्शन है वो यहाँ पर है बहुत बहुत डाइल्यूटेड वर्जन में। उसके बाद जब हम इंजीनियरिंग करते हैं ना, तो वही कैलकुलस हमारा कभी कभी वेक्टर वेरिएबल्स पे लगता है, जिसको कि हम वेक्टर कैलकुलस भी बोल देते हैं, और कभी कभी वही कैलकुलस हमारा कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स पे भी लगता है, जिसको हम कैलकुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स बोल देते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हिस्सा यहाँ पे हम लोग निपटा देंगे। आप लोग देखोगे यहाँ पे ना, अगर आपने ये सीख लिया तो ये आसान हो जाएगा, ये सीख लिया तो ये आसान हो जाएगा। तो तीनों इंटरलिंक करके पढ़ेंगे। देखिए प्रैक्टिकली मुझे ऐसा लगता है एज अ मैथ्स टीचर कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप पहले कॉम्प्लेक्स पढ़ लो, फिर वेक्टर पढ़ो, फिर कैलकुलस पढ़ो। मतलब मेरे हिसाब से तो ऐसा आ, नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर वो लर्निंग आपकी हैम्पर हो जाती है। आप समझ गए, वन बाय वन आपको ये कवर करना चाहिए, ठीक है। मॉड्यूल टू अपना कंप्लीट हुआ, मॉड्यूल टू का एक प्रॉपर टेस्ट होगा। अगेन उस टेस्ट में जो लोग अच्छा करेंगे उनसे मैं पर्सनली इंटरेक्ट करूंगा, उनसे बात करूंगा और उनकी लर्निंग्स आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा कि भाई इन लोगों ने अच्छा किया, आप लोग अगले मॉड्यूल में इनसे सीख सकते हो। तीसरा मॉड्यूल जो आपका आएगा, this is very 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 important, differential equation, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको अकेला मैंने एक मॉड्यूल में डाल दिया है डिफरेंशियल इक्वेशन को। तो मॉड्यूल थ्री वाला जो डिफरेंशियल इक्वेशन, इसमें बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है, ठीक है, बट मैं इसमें आपको कैटेगरी बाय कैटेगरी डिवाइड करके दिखाऊंगा कि कैसे आप कैटेगरी बाय कैटेगरी के डिफरेंशियल इक्वेशन को आप सॉल्व कर सकते हो और उनको याद करने का एक सिंपल तरीका भी बताऊंगा, है ना। मॉड्यूल फोर पे आते हैं, प्रोबेबिलिटी, रैंडम वेरिएबल, स्टैटिस्टिक्स, जिसमें कि मेरी एक्सपर्टीज है। इस पे मेरी एक्सपर्टीज मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये सारा का सारा जो चैप्टर है ना, कम्युनिकेशन सिस्टम में बहुत एडवांस लेवल पे मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो जो बच्चे सिविल से हैं, मैकेनिकल से हैं या फिर अदर ब्रांचेस से हैं, तो उनको ये चैप्टर मैं बहुत आसानी से इसलिए समझा पाता हूँ क्योंकि इसी का बहुत एडवांस वर्जन हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में पढ़ाते हैं वहाँ पर रैंडम वेरिएबल एंड प्रोबेबिलिटी में, ठीक है। तो उसका एक बहुत डाइल्यूटेड वर्जन यहाँ पर प्रेजेंट है, ये मैं आपको करवाऊंगा। साथ के साथ मॉड्यूल फाइव न्यूमेरिकल मेथड्स। तो यार जितने भी इलेक्ट्रिकल ईसी वाले ना भाई, एक बार ये न्यूमेरिकल मेथड्स भी पढ़ लेना इस बार। पता नहीं पेपर बनाने वाला कहाँ का सिलेबस देख के आता है, कौन से जमाने में वो जीरा, जो चीज़ सिलेबस में नहीं होती है वो भी उठा उठा के वो सिलेबस में डालने की कोशिश करता है। तो न्यूमेरिकल मेथड्स छोटा सा चैप्टर होता है, इसको आप सभी लोग पढ़ लेना। बाकी अदर ब्रांचेस में तो है ही है ना, बाकी अदर ब्रांचेस में तो आपका ये है ही, बट ईसी इलेक्ट्रिकल वाले भी यार देख के चले जाना, कुछ भरोसा नहीं होता। ऊपर से वो लोग मार्क्स टू ऑल में भी कंसिडर नहीं करते हैं, मतलब कुछ भी चल रहा है यार, तो क्या कर सकते हो उसका। खैर पहले तो आप बताओ कितने लोग इस बात से कन्विंस्ड हैं कि सर ये मॉड्यूल बाय मॉड्यूल से हमारे लिए आसान हो जाएगा गेज करना, मैप करना कि सर कौन सा मॉड्यूल हमारा कंप्लीट हो गया। मॉड्यूल बाय मॉड्यूल हम लोग प्रिपरेशन करेंगे, मॉड्यूल बाय मॉड्यूल हम लोग टेस्ट देते रहेंगे और लर्निंग्स को हम अगले मॉड्यूल में इंप्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। फटाफट जल्दी जल्दी बोलते रहो यार, ठीक है एवरीवन। सब बता रहा हूँ, सारी चीजें बता रहा हूँ, टेस्ट कहाँ पे होगा, कैसे पता चलेगा कौन टॉपर है, क्या होगा, सब कुछ मैं बता रहा हूँ, ओके। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर बेसिक से करवाना। भाई अगर आप मुझसे मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, है ना, तो ये सेंटेंस अगर आप यूज कर रहे हो ना तो वो रिडंडेंट है सेंटेंस। अगर आप मुझसे कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो और आप बोल रहे हो सर बेसिक से पढ़ाना, तो ये इन्फॉर्मेशन ही रिडंडेंट है। आपने अगर मुझसे कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा होगा तो मैं तो आपको जोड़ना घटाना तक सिखाता हूँ, हर एक क्वेश्चन में आखिरी स्टेप तक आंसर कैलकुलेट करके दिखाता हूँ, छोटी से छोटी बातें। इनफैक्ट श्रीधराचार्य लगा के रूट्स भी कैलकुलेट करके दिखाता हूँ जो लोग को क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना नहीं आता है, ठीक है। तो भाई ये रिडंडेंट स्टेटमेंट्स की आप चिंता मत करो, मैं आप लोगों को बेसिक से ही पढ़ाऊंगा भाई, टेंशन मत लो, ठीक है।
तो इसको पांच मॉड्यूल्स में हम लोगों ने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। डन है। ये जो आपके सीरीज है मीन वैल्यू थ्योरम है ना, वो कैलकुलस में ही सारा का सारा कवर अप हो जाएगा, ठीक है। वो सारा कैलकुलस में कवर कर लेंगे, वो टेंशन मत लो। सिलेबस मेरे ऊपर छोड़ दो, सारी ब्रांचेस का सारा सिलेबस कवर करवाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात इसमें है नहीं, सारी ब्रांचेस का, ठीक है। कुछ बच्चों का, बहुत सारे बच्चों का मैसेज आता है सर एक्सी का भी आप करवाएंगे क्या? भाई एक्सी का भी पूरा करवाएंगे। जो आ, आ, आपके मैकेनिकल है, I N है, जितना भी मैथमेटिक्स आता है ना GATE में, बस मैथमेटिक्स का GATE मत समझ लेना, ठीक है, ऐसा मत समझ लेना। एक एक GATE में मैथमेटिक्स का भी अलग से पेपर आता है, वो नहीं करवाऊंगा। हाँ, आपके ब्रांचेस में जो मैथमेटिक्स तेरह नंबर का आता है ना, वो करवाया जाएगा, ठीक है। अरे यार कैसी बात कर रहे हो यार उत्कर्ष, कैलकुलस लिखा हुआ है तो अब उस पर पूरा सिलेबस आपको मैं थोड़ी बताऊंगा, कैलकुलस में सब कवर हो जाएगा, ठीक है, तो वो आप टेंशन मत लो। डन, बहुत ही बढ़िया, शानदार। हाँ, ये पूरा का पूरा GATE एंड ESE लेवल तक का भी रहेगा, ठीक है। देखिए जो आपका सीरीज वाला, जैसे कुछ लोग बोल रहे हैं सर क्या लाप्लास फूरियर सीरीज जेड इसमें कवर होगा? बिल्कुल कवर होगा। वो मॉड्यूल फाइव में भी जो मिसलिनियस वाला पोर्शन होगा ना, उसमें मैं कवर करूंगा, ठीक है। क्योंकि देखिए मॉड्यूल फाइव तक आते आते हो सकता है बहुत सारे ब्रांचेस के बच्चे फिर यहाँ पे कोर्स करना बंद कर देंगे, तो उस टाइम पे आप लोग जो भी एक्स्ट्रा बोलोगे कि सर हमें ये भी पढ़ना है ये भी पढ़ना है, मैं तो यार यहाँ पे देखो खड़ा हूँ, लाप्लास फूरियर बोलोगे वो यहाँ पे कवर करवा देंगे, या आपके सेमेस्टर में कोई ऐसा पर्टिकुलर टॉपिक आता होगा जो GATE में नहीं है, तो लास्ट वाले टॉपिक्स ना डिमांड बेसिस पे रहेंगे, जैसा आप डिमांड करोगे, जैसा उस टाइम पे अवेलेबिलिटी रहेगी, मैं उसको करवा दूंगा। इस वजह से मैंने उसको लिखा नहीं यहाँ पे, जब मैं लास्ट चैप्टर कराऊंगा ना तो वो डिमांड सप्लाई बेसिस पे हम लोग उसको कंप्लीट कर लेंगे, वो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। डन। चलिए, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर ये पेड कोर्स है या फिर ये यूट्यूब पे फ्री में रहेगा? भाई इसका खुलासा भी थोड़ी देर में करूंगा, ठीक है। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर क्या ये एब्सोल्युटली फ्री है क्या, या इसके कुछ पैसे लगेंगे? तो अभी एज ऑफ now मैं इस पर कमेंट नहीं कर रहा हूँ, हो सकता है कुछ पैसे लगे, हो सकता है कि ये फ्री भी हो जाए, ठीक है। तो अब देखते हैं आगे क्या कर। तो पहले ये मॉड्यूल वाला तो क्लियर करो यार, जल्दी से एक बार हैशटैग क्लियर चला दो सभी लोग। हाँ सर हैशटैग क्लियर हो गया, मॉड्यूल बाय मॉड्यूल करने में सर मजा आ जाएगा, कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सब कुछ बता रहा हूँ, नोट्स कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, वन बाय वन सब बता रहा हूँ। एक एक चीज पहले मुझे बताते जाओ, पता लगा मैं बोल रहा हूँ आपको समझ ही नहीं आ रहा है। तो मॉड्यूल बाय मॉड्यूल करने के लिए क्या हम लोग रेडी हैं? क्लियर है सभी को ये चीज? बोलो जरा फटाफट। परफेक्ट। तो मॉड्यूल बाय मॉड्यूल इसको हम लोग निपटा देंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, मजा आ जाएगा, क्लास में पढ़ेंगे। और मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसपे कि सिर्फ आपको क्लास में आके बैठना है, बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और जो चीज है नहीं उसको लगाओगे क्यों, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये भी है, ठीक है। परफेक्ट, चलो अब आगे बढ़ते हैं, डेट और टाइम की बात कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो डेट आपका जो है वो है सिक्स्थ ऑफ अप्रैल, आज सेकेंड ऑफ अप्रैल है, सिक्स्थ ऑफ अप्रैल का आपका फर्स्ट क्लास लाइव हो जाएगा, मोस्ट प्रॉब्ली कल ही वो क्लास लाइव हो जाएगी, ठीक है। वीक में ये क्लासेस हम लोग सिक्स डेज करने की कोशिश करेंगे। कोशिश क्या करेंगे, करेंगे सिक्स डेज, संडे को आपको ऑफ दे देंगे, ठीक है। मंडे टू सैटरडे क्लासेस चलेंगी, छह दिन ये क्लासेस चलेंगी। छह दिनों के साथ साथ ये छह अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है। तो इसमें किसी को कोई डाउट? सिक्स अप्रैल को हम लोग स्टार्ट कर लेंगे। हफ्ते में कितने दिन क्लास करने वाले हैं? छह दिन हफ्ते में हम लोग क्लास करेंगे, ठीक है। छह, असल में क्या होता है, पांच दिन करने से ना थोड़ा बीच में मोमेंटम लूज आउट होता है। तो मुझे लगता है एक ही दिन का मैं ब्रेक, क्योंकि देखो अगर मैं पाँच दिन करूंगा तो सैटरडे को तुम लोग आईपीएल देख लोगे, इतना मुझे पता है, ठीक है। दो दो आईपीएल आएंगे सैटरडे को, दोनों बैठ के निपटा लोगे, तो बेटर हमेशा क्या रहेगा, छह दिन कर लेते हैं, कम से कम एक दिन का तो आईपीएल मिस होगा, नहीं तो सैटरडे आपका वैसे भी आईपीएल में जाने वाला है, तो बेटर उस दिन मैथमेटिक्स अपना निपटा लेते हैं। एक ही दिन आईपीएल में आपका जाए संडे वाला, देखोगे है ही है, रोक पाओगे नहीं अपने आप को, ठीक है, तो कोई फायदा नहीं है। बेटर है कि अगर क्लास शेड्यूल रहेगी तो आप लोग कर लेंगे, ठीक। एवरीवन, ये छः सिक्स ऑफ अप्रैल, और आ, देखो इसीलिए छः छः मैच भी करवा दिया, ठीक है। मैं सोच रहा था पाँच से कर दूं, बट एक्चुअली क्या है कि मैंने सोचा चलो छः दिन छः तारीख, तो चारों तरफ छक्के लग रहे हैं बेहतरीन तरीके से, परफेक्ट, ठीक। अब यार देखो टाइम क्या होगा, सबसे बड़ा सवाल मेरे पास जो था ना इस इस सेशन से पहले कि टाइम इसका मैं क्या लेके चलूँ, कौन से टाइम पे सेशन को स्टार्ट किया जाए। तो अब अगेन टाइमिंग जो होगी वो आप ही लोग डिसाइड करोगे, मैं एक पोल क्रिएट कर दूंगा इसी चैनल पे, जो टाइम आप लोग बताओगे। मैं वैसे कौन सी टाइमिंग सोच रहा था, मैं अगर आपको बताऊं तो मैं सोच रहा था कि मैं आपको 5 PM to 7 PM वाले स्लॉट में इसको कवर करवा देता, ठीक है। 5 PM to 6:30 PM slot हम लोग कवर करते, ओके। अरे छः घंटे मैं तो पढ़ा दूंगा, तुम तुम लोग नहीं पढ़ पाओगे ना, तो मैं तो पढ़ा ही सकता हूँ। बताओ ये वाला टाइमिंग का स्लॉट कैसा है? अगर मैं सोचता हूँ कि मैं 5 PM से करवा दूं आप लोगों को और 7 PM तक चले, ठीक है, चलेगा? जल्दी से एक बार आप लोग लिख दो चैट बॉक्स में, मैं देख लेता हूँ, फिर अकॉर्डिंगली मैं पोल क्रिएट कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि उस वाले स्लॉट में ज़्यादातर बच्चे आ सकते हैं। देखो मॉर्निंग वाले स्लॉट में आप आ नहीं पाओगे, ये मुझे भी पता है, ठीक है, क्योंकि मॉर्निंग वाले स्लॉट से मैंने पहले भी बहुत सारे यूट्यूब सेशंस लिए हुए हैं, तो वहाँ पे आप आ नहीं पाओगे, खुद भी अटेंड नहीं कर पाओगे, तो एक्चुअली आपके लिए भी ये प्रॉब्लम कहीं ना कहीं हो जाएगी। फोर टू सिक्स कर लें या फाइव टू सिक्स कर लेते हैं, ठीक है। नहीं, बहुत सारे कॉलेज वाले बच्चे भी हैं ना, तो मैं उनसे भी जानना चाहता हूँ, पाँच बजे तक आप लोग फ्री हो जाओगे ना? भाई डिस्कशन चल रहा है, आप लोग जैसा बोलोगे अकॉर्डिंगली हम लोग कर लेंगे। पहले तो ये बताओ जितने लोग कॉलेज वाले हैं वो पाँच बजे तक फ्री हो जाओगे डेली बेसिस पे, कर लोगे पाँच से सात? पोल इसी चैनल की कम्युनिटी में क्रिएट करूंगा, ठीक है। और कल भी मैंने एक पोल क्रिएट किया था, हज़ार से ज़्यादा लोगों ने उस पर वोट किया है, आप भी कल उस पर वोट कर सकते हो और अकॉर्डिंगली हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो जिस पे सबसे ज़्यादा परसेंटेज आएगा, ठीक है। फ्री हो जाओगे ना पाँच बजे, साढ़े पाँच से कर लें, साढ़े पाँच से करवा लें, ठीक है। चलो मैं समझ गया, मतलब शाम वाले स्लॉट में आप लोग कंफर्टेबल हो, ऐसा आप बोल रहे हो, है ना? अरे सर कैसी बात कर रहे हो, एक तो हम सारे लोग इंजीनियर और ऊपर से आप पूछ रहे हो शाम वाले स्लॉट में फ्री हो, अरे सुबह वाले स्लॉट में कैसे फ्री हो जाएंगे? इंजीनियर का तो मतलब ही होता है रात, इंजीनियर का सिनोनिम होता है नाइट।
आप बोल रहे हो सुबह कैसे फ्री हो जाओगे? ऑब्वियसली शाम वाले स्लॉट में ही करते हैं। मोस्टली मुझे लगता है <clears throat> ज़्यादातर लोग शाम वाले स्लॉट में अटेंड कर सकते हैं। समहाउ कुछ लोग अगर नहीं कर पाते हैं तो ऑब्वियसली रिकॉर्डेड का ऑप्शन आपके पास रहेगा ही, आप उसको रिकॉर्डेड देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये वाली बात मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, मैं पोल क्रिएट करूंगा क्योंकि मुझे खुद नहीं पता मैं कौन से टाइम पे करूँ, आप किस टाइम पे कंफर्टेबल हो, समझ गए। अब मैं कोई टाइम रख दूं और आप उसको नहीं कर पाए तो ऑब्वियसली थोड़ा सा क्लैश होगा, तो मैं क्रिएट करूंगा जो जिसमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज आएगा भाई वो वाला मैं स्लॉट चूज कर लूंगा, ठीक है। क्योंकि होता क्या है ना, देखो मैं आपको बताता हूँ एक्चुअली होता क्या है कि जैसे अब सेशन में मैंने टाइम डिसाइड कर दिया तो सेशन के पीछे का जो प्रोसेस होता है, सेशन कैसे बनता है, थंबनेल कैसे बनेगा, कैसे अपलोड होगा किसी दिन, हालांकि मैं वो भी प्रोसेस आपको दिखाऊंगा कितनी मेहनत लगती है एक सेशन आने के पीछे, तो वो पूरा का पूरा सेटलमेंट अकॉर्डिंगली करना पड़ता है ना। इस वजह से टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। करने को तो आप कभी भी कर सकते हो, बट एक बड़ा पीछे का ना हेक्टिक प्रोसेस होता है उसके लिए, ओके। चलिए ठीक है, तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम टाइम ना म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से डिसाइड कर लेंगे, जिस पे मैक्सिमम लोग कंफर्टेबल होंगे वो हम लोग म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से उसको डिसाइड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं सर जो आप क्लास में पढ़ाएंगे उसका नोट्स हमको कहाँ पर मिल जाएगा। तो देखिए, अगर आप सभी लोगों के पास unacademy ऐप होगा ना, तो वहाँ पे ना एक कम्युनिटी का फीचर आ रहा होगा, कम्युनिटी है ना, उसी कम्युनिटी में मैं अपने सारे के सारे नोट्स शेयर कर दूंगा। उसका रीज़न ये है कि जैसे ही कम्युनिटी में मैं नोट्स शेयर करता हूँ ना, वो एक तो लाइफ टाइम के लिए पड़े होते हैं। बहुत बहुत पहले मैंने टेलीग्राम वगैरह पे भी शेयर किया था, बट वो कोई कुछ डाल देता है टेलीग्राम में, है ना, कोई कॉपीराइट का वो डाल देता है, तो कभी-कभी पूरा टेलीग्राम ही बैन हो जाता है और कभी-कभी टेलीग्राम से पुरानी फाइल्स वाइप आउट भी हो जाती हैं। तो कम्युनिटी पे हमेशा लाइफ टाइप की तरह पड़ा रहेगा, जैसे कि आपका स्टोर वाला ऑप्शन होता है ना, जैसे आपका ड्राइव वाला ऑप्शन होता है ना, उस टाइप का स्टोर वाला ऑप्शन रहेगा। तो वहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, सारे के सारे नोट्स क्लास खत्म होती है इमीडिएटली आप वहाँ पे एक्सेस कर सकते हो। सबके लिए वो फ्री होता है, उसमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं। सेकेंडली, सेकेंडली जो आपका टेस्ट होगा, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं टेस्ट कहाँ मिलेगा, डीपीपी कहाँ मिलेगी। तो सबसे पहली चीज़ तो यार आप मुझे ये बता दो कि कितने बच्चे ऐसे हैं, ईमानदारी से बताना, ठीक है, इसमें कोई ब्लफ वाली बात मत करना भाई, मेरे लिए फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ईमानदारी से बताना कितने ऐसे बच्चे हैं जो डीपीपी का फुल फॉर्म जानते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट में आके लिखते हैं सर डीपीपी दे दो। मैं पूछता हूँ क्या चाहिए, कहते हैं सर वो पता नहीं, किसी ने बोला डीपीपी दे दो तो हमने भी मांग ली। भाई पता तो होना चाहिए मांग क्या रहे हो, तो पहले तो फुल फॉर्म बता दो डीपीपी का, तब मैं बताऊंगा डीपीपी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। बहुत सारे बच्चों से मैंने पूछा सर डीपीपी दे दो डीपीपी, मैंने कहा क्या होता है डीपीपी का, पता नहीं सर वो बगल वाला मांग रहा था तो मैंने भी मांग लिया डीपीपी। डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, तो डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम चाहिए या daily practice problem with solution चाहिए? पता है, मतलब सबसे पहले वाले को तो पता है भाई, बाकी लोग मुझे पता है कॉपी पेस्ट कर रहे हो, तो बाकी लोगों के ऊपर तो मैं बिलीव नहीं करूंगा, ठीक है। पहला बंदा जिसने लिखा उसको पता था, बाकी तो सब लोग यार कॉपी पेस्ट किए जा रहे हो, ठीक।
मतलब आप ये बोल रहे हो कि आपको सिर्फ डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम चाहिए, सॉल्यूशन की कोई नीड नहीं है ना। चलो आपने थोड़ा सा मुझे रिलैक्स सेशन दे दिया, कम से कम आपने थोड़ा सर का दर्द भी समझा कि नहीं सर डीपीपी दे दो, सॉल्यूशन वगैरह हम खुद से कर लेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। यार ये तो गलत बात है, आपने खुद बोला सिर्फ डीपीपी चाहिए, आप बोल रहे हो सर सॉल्यूशन भी दे दो, दोनों <laughs> चीज़ें कैसे हो जाएंगी भाई, सॉल्यूशन भी चाहिए, ठीक है। चलिए तो मैंने क्या किया है ना, मैंने सरप्राइज में आप सभी लोगों के लिए पहले तो डीपीपी का नाम बदल दिया भाई, है ना। डीपीपी नाम से मुझे प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि पता नहीं चलता है कि डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम बनाई किसने है, है ना। अब मान लो कि मैं क्लास ले रहा हूँ, अब डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम बना कोई और रहा है तो वो तो गलत बात है ना। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं क्लास ले रहा हूँ मुझे ही बनाना चाहिए डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, तभी तो आप खेल पाओगे ना उन क्वेश्चंस पे, तभी तो आपको आइडिया लगेगा कि हाँ किस टाइप के क्वेश्चंस मुझे मिलने वाले हैं, यस और नो। तो भाई साहब इस वजह से मैंने डीपीपी का नाम बदल के कर दिया है वीजीपीपी। वीजी का मतलब हो गया Vishal GATE. अब देखो Vishal GATE का मतलब है Vishal GATE मेरा unacademy का कोड है। एक्चुअल में ये कोड आपको ना बहुत सारे फ्री एक्सेसेस भी प्रोवाइड करता है, जैसे आप कम्युनिटी पे जाओगे तो हो सकता है शायद एक्सेस करने के लिए ये कोड मांग ले, या कोई भी चीज़, जैसे अगर मैं कभी कोई फाइल टेलीग्राम पे शेयर करता हूँ, कोई शॉर्ट नोट शेयर करता हूँ, जनरली वो लॉक्ड होते हैं, तो इस कोड के थ्रू आप अनलॉक कर सकते हो ना। बहुत सारे शॉर्ट नोट्स मैंने शेयर किए हुए हैं, अगर आपको कहीं मिलता है उस पर कुछ मांगता है तो ये मांग के ना वो सारी चीज़ें आप एक्सेस कर सकते हो। तो मैं आपको सिर्फ वीजीपीपी ही नहीं दूंगा बल्कि उसके साथ साथ उसका सॉल्यूशन भी दूंगा, ठीक है ना। उसका सॉल्यूशन भी आप सभी लोगों को मिलेगा, ये मेरी गारंटी। कैसे मिलेगा? जब भी आप कोई भी यूट्यूब लेक्चर देख रहे होगे ना, उसी यूट्यूब लेक्चर के जस्ट नीचे स्पेशल क्लास का एक लिंक पेस्टेड होगा, ठीक है, स्पेशल क्लास का लिंक पेस्टेड होगा। तो एग्जाम्पल के तौर पे एक उदाहरण लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे सपोज अगर हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं चार बजे से लेके सपोज हम लोगों ने साढ़े पाँच बजे तक क्लास अटेंड करी है ना, चार बजे से लेके सपोज अगर हमने साढ़े पाँच बजे तक क्लास अटेंड करी, उसके बाद मैं आपको आधे घंटे का ब्रेक दूंगा और उसके इमीडिएटली बाद आपको मैं डीपीपी के लाइव सॉल्यूशन करवाऊंगा। मोस्टली आप मान के चलिए थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स के अराउंड आपका सॉल्यूशन रहेगा, टेन क्वेश्चंस इसमें मिलेंगे, ठीक है, टेन क्वेश्चंस। तो आप लोगों की जो जिम्मेदारी रहेगी वो चार बजे से लेके साढ़े पाँच और छः से लेके सात, यानी चार से सात वाला स्लॉट आपको डेली बेसिस पे बुक करना पड़ेगा, समझ गए ना सभी लोग। तो चार से सात वाले स्लॉट में इमीडिएटली हमको उसका वीडियो सॉल्यूशन में मिल जाएगा, लाइव सॉल्यूशन हम लोग कर लेंगे। तो अगर आप लाइव सॉल्यूशन करने आओगे तो वहां पे मैं क्या कर सकता हूँ, पोल्स क्रिएट कर सकता हूँ। आप मुझसे ना इमीडिएटली रियल टाइम में कोई भी इमेज अटैच करके ना मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो वहां पे, ठीक है। जैसे मान लो आपको क्लास में ही कोई डाउट रह गया था, तो जाहिर सी बात है यूट्यूब पे आप मुझसे डाउट तो नहीं पूछ पाओगे ना कि सर पिछली क्लास में ये डाउट था और ये हम लिंक पेस्ट कर रहे हैं सर इसका आंसर बता दीजिए। तो स्पेशल क्लास में हमारे पास देखो फैसिलिटी, एक तो देखो रियल टाइम वहाँ पे एनवायरमेंट रहेगा, जैसे ही आप मुझसे बात कर सकते हो, बात करने के साथ साथ बात करने से सच में कॉल करके बात कर सकते हो क्लास में ही, ठीक है। तो क्लास में डायरेक्टली कॉल करके आप बात कर लेना। आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होता है आप इमेज अपलोड कर दो, इमेज अपलोड करने के बाद मैं उन क्वेश्चन का आंसर आपको देने की कोशिश करूंगा।
सारे दे पाऊंगा कि नहीं ये तो डिपेंड करेगा क्वेश्चन कैसा है, और ट्राई करूंगा अपनी तरफ से बेस्ट एफर्ट दूंगा, ठीक है। एंड उसके साथ साथ आपको इमीडिएटली लाइव सॉल्यूशन प्रॉपरली मिल जाएगा। तो बेसिकली एक यूट्यूब के लेक्चर पे ही आपको सारी चीज़ें इंटीग्रेट होकर मिल जाएंगी, ओके। आपको क्लिक करना है, आप जाइए वहाँ पे वीडियो सॉल्यूशन देख लीजिए, ठीक है। हाँ, उसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे अगर आप unacademy ऐप पे जाओगे ना, तो आप स्पेशल क्लास में जाओगे, जैसे आप क्लास देखोगे ना, क्लास का वो देखोगे टाइटल, उसके बगल में ही डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, download with annotation and without annotation, ठीक है। विद अनोटेशन विदाउट अनोटेशन में आप डाउनलोड कर सकते हो, पूरा का पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा, वो आप ड्राइव वगैरह में कहीं पे भी सेव कर सकते हो। डन है, ओके। बोलो भाई, अब तो किसी को कोई डाउट नहीं है। अब एक ही डाउट होगा कि सर ये जो आप लाने जा रहे हो सर इसका प्राइस क्या है, ये तो बता दो, ठीक है। तो सबसे पहली चीज, जो सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है वो मैथमेटिक्स स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। मैथमेटिक्स के साथ साथ आपका वो मैथमेटिक्स पांच मॉड्यूल्स में डिवाइडेड है। पॉइंट नंबर थ्री, मॉड्यूल्स में डिवाइडेड होने के साथ साथ क्लासेस की टाइमिंग डेट सिक्स अप्रैल, टाइमिंग जो है वो आपका <laughs> जो टाइमिंग है वो आपका आप लोग डिसाइड करके बताओगे, इसी सेशन पे मैं पोल करवाऊंगा। एंड उसके साथ साथ आपको एक मैंने एग्जांपल दिया कि आपको क्लास के बाद ना सिर्फ प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स मिलेंगी बल्कि उसका सोल्यूशन भी मैं करवा दूंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने मुझ पर भरोसा जताया है, तो जाहिर सी बात है वो भरोसा यार कंप्लीट करना मेरी जिम्मेदारी है, ठीक है। चलिए, तो अब प्राइस की भी तो बात कर लें यार, फ्री तो नहीं होगा भाई, ठीक है, फ्री तो नहीं हो पाएगा, आ, कुछ ना कुछ तो पे करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ ना कुछ तो पे करना पड़ेगा, फ्री तो नहीं हो पाएगा, बहुत मुश्किल है। चलो तो बता देते हैं क्या प्राइस इसका रहेगा आप सभी लोगों के लिए। चलिए, प्राइस इस पे रहेगा, सबसे पहला जो प्राइस है इसका वो है आपकी अटेंडेंस, ठीक है, आपकी अटेंडेंस। सेकंड जो इसका प्राइस है वो है आपका इन्वॉल्वमेंट। तीसरी जो प्राइस है वो है आपका डेडिकेशन। और चौथी जो सबसे हाईएस्ट प्राइस है कि अगर इस कोर्स को करके आप अच्छी रैंक लाते हो भाई, तो फिर मुझे बताना मत भूलना। एक मैसेज तो बनता है कि सर हमने आपका मैथमेटिक्स का कोर्स किया था या कुछ भी कोर्स किया था, सर मेरी अच्छी रैंक आ गई। भाई यही एक मैसेज होता है ना जिसके लिए सिर्फ मैं ही नहीं, मुझे लगता है आप किसी भी टीचर से पूछोगे ना, हर एक टीचर इसी चीज़ के लिए, इसी एक डेडिकेशन के लिए कहीं ना कहीं पढ़ाने की कोशिश करता है। कहीं ना कहीं यही एक उसके पास मोटिवेशन होता है कि भाई ये चीज़ मिलनी चाहिए बस, है ना। तो कितने लोग ऐसे हैं जो ये चार चीज़ें पे करने के लिए रेडी हैं? पक्का कसम खाते हो दिल पे हाथ रख के? मेरी कसम मत खा लेना भाई, ठीक है, मेरी कसम मत खा लेना, निपटा दोगे तुम लोग जल्दी।
किसी एक बच्चे ने खाई थी मेरी कसम, ठीक है, अक्टूबर वगैरह में, तभी उसके बाद से मैं निपट गया था कि सर हम आपकी कसम खाते हैं कि हम डेली क्लास में आएंगे, तो भाई मेरी कसम मत खाना। कितने लोग ऐसे हैं जो ये चार प्राइस पे करने के लिए रेडी है कि सर ये चार चीज़ें तो पक्का रहा, वादा रहा, पक्का। तो चलो भाई फिर प्राइस भी इसका लिख ही देते हैं, ठीक है। इसका प्राइस रहेगा भाई साहब, ये लीजिए, चलेगा या इसके आगे लगा दूं कोई इंटीजर वगैरह? पक्का? चलो कुछ इंटीजर्स इसके सामने लगा देता हूँ, जीरो जीरो जीरो, ठीक। जीरो भी इंटीजर होता है भाई, है ना। चलो तो यार देखो ये मेरी ना मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसके पीछे मैं कुछ चैरिटी कर रहा हूँ या फिर इसके पीछे कुछ ऐसा है कि आ, कि मतलब ऐसा कुछ नहीं है ना। This is my moral responsibility, ये मुझे करना ही चाहिए और ये मैं करूँगा, ये मेरा आप लोगों से वादा रहा, ठीक है। साथ के साथ जैसे मैंने बोला ना कि यार सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी अटेंडेंस, आपका डेडिकेशन, ठीक है, आपके अटेंडेंस, आपका डेडिकेशन, और उससे भी ज़्यादा जो चौथे नंबर पे मैंने बोला कि रैंक आने के बाद आपका एक मैसेज यार बनता बनता है, ठीक है। ओके एवरीवन, अब तो किसी को कोई डाउट नहीं है भाई, अब तो किसी को कोई नाराजगी नहीं है, अब तो सब लोग खुश हो, जल्दी बताओ एक बार। अब देखो इसके बाद वाले आ गए, अरे सर मैथमेटिक्स तो हो गया ना, अब इसके बाद बता दो क्या हो जाएगा। यार ये एक आदत अगर आप लोगों ने बस छोड़ दी ना, आप लाइफ में पता नहीं क्या कर लोगे। बाद में क्या आएगा वो छोड़ो यार, कल को क्या पता क्या होने वाला है, आज क्या मिल रहा है ना उसको फोकस से ग्रैस्प कर लेते हैं और उस पर बेस्ट देने की कोशिश करते हैं। जिस दिन आपने ये चीज़ अपना ली ना भाई, उस दिन आप लाइफ में बहुत आगे चले जाओगे। हम क्या होता है ना, फ्यूचर में हमेशा एंटीसिपेशन में जीते रहते हैं, भाई ये हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा तो बहुत मजा आ जाएगा, वो जब होगा तब देखा जाएगा। अभी क्या हो रहा है ना, अगर इसको भी हमने ढंग से पकड़ लिया भाई, बारह तेरह नंबर कोई मजाक बात नहीं होती GATE के एग्जाम में, समझे, कोई मजाक बात नहीं है। बारह तेरह नंबर लाना बहुत आसानी से आप ला सकते हो, बशर्ते बस आपको सिस्टमैटिक वे होने की जरूरत है। सिस्टमैटिकली अगर हम लोग फॉलो करें तो हम कर सकते हैं एग्जीक्यूट चीज़ें। मैंने बताया ना कि मुझे कभी इस बात पे बहुत खुशी नहीं होती कि अगर किसी आईआईटी का कोई बच्चा फर्स्ट रैंक लेके आता है ना, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी नहीं होती, but tier two tier three college का कोई बच्चा दो सौ रैंक भी लाता है, ढाई सौ रैंक भी लाता है ना, वो मुझे बहुत किक देता है। वो मुझे अपनी याद आती है कि यार मतलब कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत सारे डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस के बाद भी, मुश्किलों के बाद भी सक्सेस हासिल कर रहे हैं आज की डेट में भी, उसी एज में। तो वो बहुत मेरे लिए इंपॉर्टेंट होता है, मुझे बहुत कॉन्फिडेंस देता है कि यार चलो कम से कम कुछ बच्चे रिलेट कर पाते हैं कि यार हाँ हम tier two tier three college से, हम छोटे कॉलेज से, बट हम लाइफ में बड़ा कर सकते हैं। ओके, सिलेबस कब खत्म होगा, टाइम कब खत्म होगा, यार ये इस बात पे डिपेंड करेगा ना कि आप पोल में कैसा पार्टिसिपेट करते हो। मैंने आपको बताया ना ये सारी चीज़ें तो इसी बात पे डिपेंड करेगी ना कि ये जो पोल में आप टाइम बताओगे, टाइम के अकॉर्डिंग हम लोग फिर आपको मैं पूरा का पूरा प्लानर भी दूंगा, है ना, पूरा का पूरा प्लानर भी मैं टाइम के अकॉर्डिंग आपको दूंगा, एंड फिर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग प्रोसीड कर लेंगे, ठीक है। <clears throat> ओके, अच्छा एक लास्ट क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों से, आ, ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं सर unacademy प्लस पे आपका कोई कोर्स आने वाला है क्या, प्लस पे हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? तो देखिए मोस्ट प्रॉब्ली प्लस पे जो सब्जेक्ट आने वाला है इसी वीक में डिसाइड हो जाना चाहिए मोस्ट प्रॉब्ली, है ना। आज तो संडे है तो आज तो टीम से बात नहीं हो पाई, मोस्ट प्रॉब्ली जैसे ही डिसाइड हो जाएगा तो प्लस वाले बच्चों को भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपकी कोई भी branch हो, ईसी branch हो, इलेक्ट्रिकल branch हो, आपके बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो आप चाहते हो कि मैं आपको पढ़ाऊँ वो मैं आपको ज़रूर करवा दूंगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात है नहीं, है ना। तो प्लस में कोर्स मोस्ट प्रॉब्ली शायद कल तक मेरा डिस्कशन हो जाएगा, अभी तक डिस्कशन हुआ नहीं है क्योंकि सैटरडे संडे मेरी बात नहीं हो पाई, मैं थोड़ा बिजी था, थोड़ा टीम वगैरह को कोऑर्डिनेट करने में, बाकी सारी चीज़ें करने में, ये सारा डिस्कस करने में, तो एक्चुअली मुझे भी टाइम नहीं मिल पाया ना, मैं भी रात को काफ़ी लेट फ्री हुआ। जैसे ही मुझे पता चलता है मैं आपको बताता हूँ, मोस्ट प्रॉब्ली कल तक वो डिसाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ यूट्यूब पे रहेगा प्लस पे नहीं आएगा, प्लस पे भी आ जाएगा कोर्स आपका, टेंशन मत लो, है ना। कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि खुद का कोई प्लेटफॉर्म, भाई खुद का कोई प्लेटफॉर्म खो अगर मान लो खोल भी लेंगे ना तो ये थोड़ी दिखेगा आपको यहाँ पे, फिर ठीक है, फिर इसके आगे एक वन भी लगा लेना, ठीक है, खुद के प्लेटफॉर्म में। तो यार एक पता नहीं यार आप लोग क्या सोचते हो, मुझे तो लगता है आप लोग बीटेक वाले हो, थोड़े से मैच्योर लोग हो, थोड़ा सा सेंसिबल बातें करोगे, जो कि आप करते भी हो दस में से नौ बार, बट एक आधा कोई आ जाता है मुझे लगता है ग्यारहवीं बारहवीं का, वो थोड़ा सा <laughs> ठीक है, चलो परफेक्ट। लैंग्वेज तो यार इंग्लिश ही रहेगी, मतलब आधा हिंदी आधा इंग्लिश, जैसे हम लोग जनरली पढ़ते हैं। प्योर इंग्लिश तो नहीं हो पाएगा भाई, क्योंकि मैं बोल ही नहीं पाऊंगा और मैं उसमें एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा। तो ऐसा नहीं कि मैं पढ़ाना नहीं चाहता हूँ, but this is something which is not my expertise. अगर मैं इंग्लिश में पढ़ाने लगूंगा ना तो सिर्फ मैं ही समझ पाऊंगा, आप नहीं समझ पाओगे। तो मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप समझ लो, मुझे तो आता ही है, ठीक है, तो मैं दोबारा समझ के क्या करूँगा, पक्का? ठीक है, ठीक है, चलो। हाँ, तो मैं एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछ रहा था, एक लास्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछ रहा था कि अब आप सभी लोगों के दिमाग में किसी भी तरह का कोई डाउट तो नहीं है ना? मैंने बहुत सारे बच्चों को मैसेज किया था, थोड़ा सा मुझे टाइम दो, मैं ज़रूर करवाऊंगा आप लोगों के लिए मैथमेटिक्स, किसी भी तरीके से करवाऊंगा, जैसे भी मुझे करना पड़ेगा, जो भी करना पड़ेगा वो मेरी हेडेक है। थोड़ा सा मुझे टाइम लगा उस चीज़ को, सारी चीज़ों को सेटअप करने में, बट I think आज जाके वो हमारा लूप क्लोज हो जाना चाहिए, है ना। जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, जहाँ से मैसेजेस करने स्टार्ट किए थे, जहाँ से हमने डिस्कशन करना स्टार्ट किया था, मैंने सभी बच्चों को ये कमिट किया था कि यार मैथमेटिक्स मेरी जिम्मेदारी है, होल एंड सोल मैं करवाऊंगा। कैसे करवाता हूँ मेरे ऊपर आप छोड़ दो, मैं किस तरीके से चीज़ों को मैनेज करता हूँ। तो I hope अब कोई नाराज़गी, कोई गिला शिकवा कुछ नहीं होना चाहिए, everything should be sorted in this case, ठीक है। यार देखो ये सारे के सारे चैनल्स unacademy के ही हैं, ठीक है। kreatryx भी unacademy का चैनल है, जितने भी चैनल्स आप देख रहे हो, ठीक है। तो आ, कोई प्रॉब्लम नहीं। असल में क्या होता है, कभी-कभी स्लॉट्स बुक होते हैं, स्लॉट्स नहीं खाली होते हैं, हो सकता है फाइव टू सेवन कोई अदर टीचर वहाँ पे सेशंस ले रहे हो, तो आ, बेहतर है कि एक अदर ऑप्शन आपके लिए।